अस्सलामुअलैकुम। आज हम kobij के ढेबरे बना रहे हैं। हमने एक किलो kobij काट के ले लिया है। देखो हमने बहुत झीना नहीं, हाथ से कटिंग करी है इसकी। हमने जार में हरी मिर्ची और लहसुन ले लिया है। हमने ये एक किलो kobij में साढ़े सात सौ ग्राम बाजरी, जवार ने मक्काई का आटा ले लिया है। सौ डेढ़ सौ ग्राम जितना इसमें हम गेहूं का आटा डाल देंगे। जो गेहूं की रोटी बनाते वो आटा हमने डाल दिया है। अब इसमें हमने सूखे मसाले डाले हैं, हल्दी, मिर्ची, धाने, होममेड गरम मसाला और sabji मसाला। स्वाद के हिसाब से हमने इसमें नमक डाला है। इसमें हम हरा हरा धनिया डालेंगे। अब ये मिर्ची और लहसुन जो हमने जार में डाला है, पानी डाले बगैर इसको अचकचरा हमने क्रश कर लिया, ये भी हम डाल देंगे। देखो ये सा ऐसा हमारे क्रश करने का ना बहुत झीना ना बहुत जाड़ा। अब हमने दो नींबू ले लिए हैं, ये दोनों नींबू हमारे kobij के पराठे में जाएंगे। अब ये हम सब मसाले पानी डाले बगैर पहले मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से ऊपर नीचे करके इसको मिक्स कर लेना पड़ेगा। इसको मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम आगे का प्रोसेस करेंगे। देखो गाइस, आपको मेरी रेसिपी पसंद आए शेयर करो, लाइक करो, सब्सक्राइब करो। अब हम इसमें मिक्स करने के बाद इसमें हम नींबू डालेंगे। जो हमने दो नींबू कट करके रखे थे वो हम डाल देंगे। ये हमने दो नींबू डाल दिए हैं। अब इसको दो नींबू डाल के ने हम इसके अंदर ये एवरेस्ट किचन किंग मसाला डालेंगे। एवरेस्ट किचन किंग मसाला डालने से बहुत kobij के पराठे टेस्टी बनते हैं। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसको मिक्स करेंगे। एक साथ पानी नहीं डालेंगे, ज़रूरत के हिसाब से हम इसमें पानी डाल के इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसमें हम हल्दी, मिर्ची, तीखास, खारास और खटास का हम टेस्ट यहाँ ही कर लेंगे। मिलाते मिलाते ही देख लेंगे कि बराबर है कि नहीं, कम लगे तो हम डाल देंगे। अब इसको हम अच्छी तरह से पानी थोड़ा-थोड़ा डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। ये हमारा बिल्कुल कंप्लीट बैटर हो चुका है, पराठा बनाने के लिए तैयार है। अभी हम इसको दस पंद्रह मिनट ढक के रख देंगे।
ऐसे ही किचन पे रख देंगे। इसको ढाँक देंगे और रख देंगे दस दस एक मिनट। तो ये अच्छा सब मसाले पेवस हो जाएंगे, मिक्स हो जाएंगे बहुत अच्छे। हमने मस्के की गोटी ले ली है। अब मस्के में हम ये पराठे तलेंगे। मस्के में तलने से बहुत ही इसका स्वाद आता है। देखो हमारे पंद्रह मिनट हो चुके हैं। अब हम तवे पे थोड़ा सा हल्का सा नॉनस्टिक तवे पे तेल लगा के ने पराठा बनाएंगे। हम इसको तवे पे फैला देंगे पानी लगा के, हल्का हाथ में पानी लगा के और हम इसको फैला देंगे। ये हमारा पराठा तलने के लिए बिल्कुल कंप्लीट है। अब ये धीमी आंच पे हल्की गुलाबी गुलाबी हम तलेंगे, बहुत फास्ट पे पराठा नहीं तलने का, जल जाता है। तो हम इस पे धीमी आंच पे तल लेंगे। ये हमारा पराठा तल चुका है। देखो ये हमारा पराठा तल तल रहा है। ये पराठे को आप सर्दियों में खा के एंजॉय करो, ये बहुत ही टेस्टी और लाजवाब लगता है। इसको बनाना बहुत ही आसान है। आप मेरी तरीके से बना के देखो, इंशाअल्लाह आपको पसंद आएगा। इसको आप दही।